हेलो स्टूडेंट, नेम रिएक्शन के एक और ब्रांड न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं wurtz reaction के बारे में। देखिए, जब भी आप कोई रिएक्शन के बारे में पढ़ते हैं तो सबसे पहले आपके दिमाग में यही चीज आनी चाहिए कि इस रिएक्शन में कौन सा प्रोडक्ट बनाया जाएगा। तो wurtz reaction में अल्केन बनाया जाता है। अल्केन बनाने का बेस्ट मेथड माना जाता है wurtz reaction को। अब इस रिएक्शन में सिमेट्रिकल अल्केन भी बना सकते हैं और अनसिमेट्रिकल अल्केन भी बना सकते हैं, लेकिन सिमेट्रिकल अल्केन बनाने का बेस्ट मेथड माना जाता है wurtz reaction को, अनसिमेट्रिकल अल्केन बनाने का नहीं माना जाता। क्या रीजन होता है वो इस वीडियो में हम आगे डिस्कस करेंगे। तो देखिए, अल्काइल हेलाइड की रिएक्शन, अल्काइल हेलाइड की रिएक्शन सोडियम मेटल के साथ में करवाई जाती है ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, तब हमें अल्केन मिलता है और इसी रिएक्शन को बोला जाता है wurtz reaction. अब हम इसके रिएक्शन देख लेते हैं कि किस प्रकार से इसकी रिएक्शन कंप्लीट होती है। तो यहां पर आप देख सकते हैं अल्काइल हेलाइड का दो मोल लिया जाता है। क्यों लिया जाता है, जब हम रिएक्शन Mechanism पढ़ेंगे तब आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। अल्किल हेलाइड का दो मोल लिया जाता है और दो मोल सोडियम के साथ में इसकी रिएक्शन करवाई जाती है ड्राई ईथर की प्रेजेंस में। होता क्या है, देखिए इस अल्काइल हेलाइड को हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं आर एक्स और दो जो सोडियम का मोल हमने लिया है उसको हमने यहां पर लिखा और एक्स are हमने यहां पर लिख दिया। तो देखिए यहां से क्या निकलता है, टू एन ए एक्स यहां से निकल जाएगा। तो यहां पर मैं लिख देता हूं टू एन ए एक्स और यहां पर बचा क्या, आर और आर आपस में बॉन्ड बना लेगा और ये बन जाता है यहां पर अल्केन। तो हम इसको बोलेंगे अल्केन। अल्केन में क्या होता है, only carbon carbon single bond होते हैं। देखिए इसका हम एग्जांपल देख लेते हैं। आर क्या हो सकता है, कोई भी अल्काइल ग्रुप हो सकता है। तो देखिए हमने कोई भी अल्काइल ग्रुप यहां पर ले लिया सी एच थ्री एक्स, इसके हमने दो मोल लिए हैं और दो मोल सोडियम के साथ में हमने इसकी रिएक्शन करवाई ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, ड्राई ईथर की प्रेजेंस में। तब यहां पर होगा क्या, हम इस प्रकार से इस रिएक्शन को अरेंज कर सकते हैं। तो देखिए C H three C H three यहां पर बन जाएगा। कैसे बनता है, जब हम इसकी रिएक्शन Mechanism पढ़ेंगे अगले पार्ट में तब आपको अच्छे से समझ में हो जाएगा कि wurtz reaction किस प्रकार से प्रोसीड करती है, किस प्रकार से इसका प्रोसेस आगे बढ़ता है। तो देखो दो कार्बन है और सभी कार्बन सिंगल बॉन्ड है, तो इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है इथेन, इथेन इसको बोला जाएगा। अब हम इसकी देखेंगे रिएक्शन Mechanism, तो उसके लिए हमें बढ़ना पड़ेगा नेक्स्ट पेज पर। तो यहां पर आप देख सकते हैं सोडियम, सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, सोडियम पीरियोडिक टेबल में ग्यारहवें नंबर पे आता है। तो देखिए one S two, two S two, two P six, three S one, last वाले ऑर्बिटल में देखिए सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है, तो सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा और इसका जो ये अष्टक है ये कंप्लीट हो जाएगा, तो सोडियम स्टेबल हो जाएगा। मतलब मेटल की टेंडेंसी होती है एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की, तो ये सोडियम यहां से क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा और Na plus यहां से बना देगा। अब देखिए इस इलेक्ट्रॉन का हम यूज कैसे करेंगे।
ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पर क्या करेगा, यहाँ देखिए C H three X, X क्या होता है, हेलोजन होता है। हेलोजन कौन कौन सा हो सकता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, इनको बोला जाता है हेलोजन। तो देखिए इनके बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होता है। कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है और हेलोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है। तो देखिए इसके ऊपर तो क्या आ जाएगा, पार्शियली नेगेटिव चार्ज, और इस पे क्या आ जाएगा, पार्शियली पॉजिटिव चार्ज। मतलब इस कार्बन के पास में इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ये इस कार्बन की जिसके पास में कमी है, कार्बन के पास में इलेक्ट्रॉन की कमी है, उस पर अटैक कर देगा। तो जैसे ही ये यहाँ पर अटैक करेगा तो ये होगा क्या, ये जो एक्स है, ये जो हेलोजन है, यहाँ से निकल जाएगा। तो देखिए यहां से क्या बन रहा है, सी एच थ्री। अब एक चीज यहां पर ध्यान से समझिए, जो ये बॉन्ड था इसमें एक इलेक्ट्रॉन तो कार्बन का था और एक ही हेलोजन का था, तो इस हेलोजन ने क्या किया, दोनों इलेक्ट्रॉनों को ले लिया, तो कार्बन के पास में एक इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन इस कार्बन को मिल गया, मतलब कार्बन का इलेक्ट्रॉन कार्बन को वापस मिल चुका है। एक ही इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा था तो ये कार्बन फ्री रेडिकल बन चुका है, और इसके साथ में क्या बनेगा, एक्स माइनस। तो एक चीज और आ गई इंपॉर्टेंट इस रिएक्शन में कि wurtz Reaction में जो इंटरमीडिएट बनता है वो फ्री रेडिकल बनता है, तो ये चीज भी आपको ध्यान में होनी चाहिए। अब देखिए हुआ क्या, ऐसा नहीं है कि इस रिएक्शन में सिर्फ एक ही फ्री रेडिकल बनेगा, इस प्रोसेस में लाखों करोड़ों फ्री रेडिकल बनेंगे। और आपको एक चीज और पता है कि ये जो फ्री रेडिकल होता है ये अनस्टेबल होता है। अनस्टेबल होगा तो भैया ये स्टेबल होने की ट्राई करेगा। स्टेबल कैसे होगा, ये अपने ही जैसे एक और फ्री रेडिकल को देखेगा, अपने ही जैसे एक और फ्री रेडिकल को देखेगा और उसके साथ में बॉन्ड बना लेगा। तो देखिए ये दो फ्री रेडिकल आपस में मिले और इन्होंने बॉन्ड बना लिया, तो यहां पर दो कार्बन की चेन बन गई और ये होती है हमारी wurtz Reaction. इस प्रकार से अल्काइल हेलाइड से अल्केन बनाया जाता है। सबसे पहले हमने देखा कि ये सोडियम एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करके Na plus बनाता है। उसके बाद में देखो ये इलेक्ट्रॉन क्या करता है, ये इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का फायदा उठाता है। भैया डिफरेंस है, लड़ाई होगी, ये ज्यादा पावरफुल है, ये कम पावरफुल है, तो जो ज्यादा पावरफुल है वो अपना इलेक्ट्रॉन लेके भगेगा। तो इस पर डेल्टा पॉजिटिव आया तो ये इलेक्ट्रॉन इस पे आ जाता है, ये यहाँ पर फ्री रेडिकल बन गया। फ्री रेडिकल क्या होता है, अनस्टेबल होता है, तो जो कम स्टेबल होता है वो स्टेबल होने की कोशिश करेगा। जैसे हम अपना ही एग्जाम्पल ले तो जैसे तुम लोग स्टूडेंट हो, अब तुम स्टेबल होने की कोशिश कर रहे हो कि JEE/NEET तुम फाइट करोगे, उसके बाद में अच्छे कॉलेज में जाओगे तो तुम स्टेबल हो जाओगे। अभी तुम कमजोर हो क्योंकि तुम 12th पास कर रहे हो, खुद के पास में सेल्फ अर्निंग का कोई साधन नहीं है। इसी प्रकार से देखिए यहां पर ये जो फ्री रेडिकल है ये भी क्या है, अनस्टेबल है, तो ये अपना ही जैसा एक और फ्री रेडिकल ढूंढेगा और उसके साथ में जुड़ जाएगा और, और इस प्रकार से अल्केन बन जाता है। तो ये होती है इसकी Mechanism. अब हम इसके कुछ एग्जाम्पल कर लेते हैं। यहां से आपको समझ में आ गया होगा कि अल्काइल हेलाइड के हम दो मोल क्यों लेते हैं, क्योंकि दो मोल लेंगे तो दोनों फ्री रेडिकल बनाएंगे और आपस में बॉन्ड बना लेंगे। और सोडियम मेटल के दो हम मोल क्यों लेते हैं, एक सोडियम मेटल क्या करेगा, एक मोल सोडियम मेटल क्या करेगा, एक फ्री रेडिकल का निर्माण करेगा। और यहां से इसके साथ में क्या बन जाएगा, Na प्लस और X माइनस। तो यहां से NaX बन जाता है और दो मोल हम लेते हैं, क्योंकि देखो एक CH3 से फ्री रेडिकल ये वाला बना और दूसरा ही ऐसा सेम प्रोसेस होगा, सेम रिएक्शन होगी और एक और फ्री रेडिकल बनेगा, तब Na और X आ जाएगा। तो यहां से दो NaX निकल जाता है। तो यही होती है इसकी मैकेनिज्म। अब हम देखते हैं इसके एग्जाम्पल, उसके लिए हमें चलना पड़ेगा नेक्स्ट पेज पर। देखिए CH3 CH2I उसकी रिएक्शन हम करवा रहे हैं दो मोल ऑफ सोडियम। अगर यहां पर दो नहीं दिया गया हो तब भी आपको पता लग जाएगा कि सोडियम प्लस ड्राई ईथर दिया गया है और अल्काइल हेलाइड के साथ में इसकी रिएक्शन हो रही है, तो आपको देखते ही पता लगना चाहिए कि भैया ये तो wurtz Reaction है। अब wurtz Reaction में जो रिएक्टेंट होता है उसके दो मोल रिएक्शन करते हैं, तो यहां से होगा क्या, डायरेक्टली फ्री रेडिकल बनेगा। तो यहां पर मैं यहां लिख देता हूं C H three C H two और ये फ्री रेडिकल बन गया। अब ये फ्री रेडिकल स्टेबल होने के लिए क्या करेगा, अपना जैसा ही एक और फ्री रेडिकल ढूंढेगा। तो C H two C H three, इस प्रोसेस में ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही फ्री रेडिकल बनेगा, इस प्रोसेस में लाखों करोड़ों फ्री रेडिकल बनते हैं। तो ये अपने जैसा ही ढूंढेगा और उसके साथ में बॉन्ड बना लेगा। तो यहां पर देखो अल्केन में चार कार्बन है, लेकिन अल्काइल हेलाइड में सिर्फ दो ही कार्बन है। तो एक चीज और हम यहां से ऑब्जर्व कर सकते हैं कि अल्किल हेलाइड में जितने कार्बन होंगे उससे डबल कार्बन होंगे अल्केन में। तो इसमें देखो प्रोडक्ट क्या बन रहा है, C H three C H two C H two C H three. ये चार कार्बन का अल्केन यहां पर बन गया और इसके साथ में टू एन ए आई भी बन जाता है। चार कार्बन के अल्केन को क्या बोला जाता है, ब्यूटेन बोला जाता है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ब्यूटेन हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर हम यहां पर देखें तो देखो यहां से बॉन्ड टूटेगा और यहां पर ये फ्री रेडिकल बनेगा। तो देखो एक फ्री रेडिकल ये बन गया और ये अपना जैसा ही एक और फ्री रेडिकल देखेगा और ये क्या करेंगे, आपस में बॉन्ड बना लेंगे। तो कितने कार्बन हो जाएंगे, एक दो तीन चार पांच छह। तो यहाँ पे छह कार्बन बन जाएंगे, चार पांच और ये छह कार्बन की एक चेन बन गई, one two three four five six. तो छह कार्बन के अल्केन को क्या बोला जाता है, छह कार्बन के लिए लिखते हैं हेक्स, और सभी जगह कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है तो हम क्या लिखेंगे, एन। तो ये अल्केन है तो हम डायरेक्टली लिख देंगे हेक्सेन। अभी तक हमने देखा कि एक ही प्रकार का रिएक्टेंट हम ले रहे हैं और उसके ही हम दो मोल यूज कर रहे हैं, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि अलग-अलग प्रकार के अल्किल हेलाइड आपस में रिएक्शन करें। तो देखिए उस पॉइंट को हम यहां पर क्लियर करेंगे कि क्यों सिमेट्रिकल अल्केन बनाने का ये बेस्ट मेथड होता है, अनसिमेट्रिकल अल्केन बनाने का बेस्ट मेथड नहीं होता है। तो यहां पर देखिए होगा क्या, ये बॉन्ड यहां से टूटेगा और ये बॉन्ड यहां से टूटेगा। तो यहां पर देखिए C H three सी एच टू और ये फ्री रेडिकल यहाँ पर बन गया, और इसमें कौन सा फ्री रेडिकल बनेगा, सी एच थ्री और ये फ्री रेडिकल यहाँ पर बन गया। अगर मैं आपको बोलूं कि इसको मान लेते हैं, इस वाले फ्री रेडिकल को बोल देते हैं ए और इस वाले फ्री रेडिकल को बोल देते हैं बी। अब देखो यहाँ पर कौन कौन सी पॉसिबिलिटीज बन सकती है। एक बीकर है जिसमें देखो ए फ्री रेडिकल बहुत सारे पड़े हैं लाखों करोड़ों और एक बी फ्री रेडिकल पड़े हैं लाखों करोड़ों। जब हम सेम प्रकार का अल्किल हैलाइड लेते थे तब तो क्या होता था, एक ही प्रकार का, मान लो उसको ए मान लो, तो एक ही प्रकार का फ्री रेडिकल होता था लाखों करोड़ों उसको। तो ये क्या करता था, अपने जैसा ही एक और फ्री रेडिकल देखता था और उसके साथ में बॉन्ड बना लेता था। लेकिन इसमें क्या होगा, हो सकता है ए बी के साथ में जुड़ जाए, ए फ्री रेडिकल हो सकता है ए फ्री रेडिकल बी के साथ में जुड़ जाए और ए बी बॉन्ड बना ले। हो सकता है कि ए ए फ्री रेडिकल आपस में जुड़ जाए और ए ए बॉन्ड बना ले, या फिर हो सकता है बी बी फ्री रेडिकल आपस में जुड़ जाए और ये बॉन्ड बना ले। तो तीन प्रकार के प्रोडक्ट यहां पर मिलेंगे। तो देखिए अगर हम ए बी बॉन्ड को जोड़ें तो यहां पर तीन कार्बन का अल्केन बनेगा। अगर हम ए ए को जोड़ें तो देखो चार कार्बन का यहां पर अल्केन बनेगा, और अगर हम बी बी को जोड़ें तो दो कार्बन का यहां पर अल्केन बनेगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये अनसिमेट्रिकल अल्केन है। अगर मान लो कि आपको तीन कार्बन का अल्केन बनाना है wurtz reaction के द्वारा, तब आप क्या करोगे, दो कार्बन का एक अल्किल हैलाइड ले लोगे और एक कार्बन का एक ले लोगे। तो यहां पर देखो इनका फ्री रेडिकल आपने बनाया और आपने इसके साथ में तीन कार्बन जोड़ के ये वाला प्रोडक्ट बना दिया। लेकिन होगा क्या, ये वाले फ्री रेडिकल आपस में जुड़ के ये प्रोडक्ट बनाएंगे और ये वाले आपस में जुड़ के ये वाला प्रोडक्ट बनाएंगे। मतलब अगर हमें अनसिमेट्रिकल अल्केन बनाना हो तो उसके साथ में एडिशनल प्रोडक्ट भी बनते हैं। लेकिन जब हम सिमेट्रिकल बनाया करते थे तो एक ही प्रकार का अल्किल हैलाइड हम लेते थे और एक ही प्रकार का प्रोडक्ट बनता था। तो हम बोल सकते हैं यहां से कि अगर हमें सिमेट्रिकल अल्केन बनाना है, ये देखो सिमेट्रिकल अल्केन होगा, ये वाला भी सिमेट्रिकल अल्केन है। तो अगर हमें सिमेट्रिकल अल्केन बनाना है तो wurtz reaction बेस्ट मेथड होता है, लेकिन अनसिमेट्रिकल अल्केन के लिए नहीं होता है। यहां पर हमने wurtz reaction को समाप्त किया है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो भैया वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और organic chemistry के ऐसे ही अमेजिंग videos देखने के लिए, ऐसे ही धुआंधार videos देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपने पिछले videos नहीं देखे हैं, Darzens reaction, Finkelstein reaction, Swarts reaction और हुन्सडीकर रिएक्शन, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके वहां पर चेक कर सकते हैं।